हेलो एवरीवन, Kimi Rathore की बेस्ट recipe में आपका स्वागत है। दोस्तों, अमरूद मसाला चाट तो आप लोगों ने कई तरीके से बनाकर खाई होगी, बट एक बार हमारी recipe को भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। अमरूद की चाट बनाने के लिए हमने पाँच अमरूद लिए हैं। इसमें से हम सारे अमरूद की चाट नहीं बनाएँगे, सिर्फ चार अमरूद की चाट बनाएँगे। दोस्तों, recipe शुरू करने से पहले आप लोगों से हमारी एक रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। अब हम फटाफट से देख लेते हैं चटपटी अमरूद मसाला चाट आसान तरीके से कैसे बनाते हैं। हमने अमरूद के सारे पत्ते हटा दिए हैं। अब हम इनको साफ पानी से अच्छे से धो लेंगे। हमने अमरूद को साफ पानी से अच्छे से धो लिया है। अब हम इनके छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे। दोस्तों, जब भी आप लोग अपने घर पर अमरूद मसाला चाट बनाएं, मार्केट से ताज़ा अमरूद खरीदें और अमरूद को चाट बनाने से पहले एक बार साफ पानी से अवश्य धोएं, फिर इसे कट करें। दोस्तों, ये तो आप सभी लोग जानते हैं कि अमरूद एक ऐसा खट्टा मीठा और टेस्टी फ्रूट है जो बच्चों बड़ों सबको पसंद आता है। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं अमरूद की चाट बनाने से पहले हम अमरूद को दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा सा कट कर रहे हैं और जो थोड़े से दाग धब्बे लगे हैं इनको भी हम चाकू की सहायता से कट करके अलग कर देंगे। हमने मसाला चाट बनाने के लिए जो अमरूद लिए हैं वो ज़्यादा कच्चे भी नहीं है और ज़्यादा पके हुए भी नहीं है, मीडियम है। आप लोगों के पास जो भी अमरूद अवेलेबल हो आप उसकी चाट बना सकते हो। हमने सारे अमरूद को इस तरह से कट कर लिया है, एक्स्ट्रा कचरा बाहर कर देंगे। अमरूद को इस तरह से दो भागों में कट करके लॉन्ग साइज में छोटे-छोटे से पीसेस कर लेंगे। आप लोग अपने हिसाब से अमरूद के पीसेस कर सकते हैं। अभी सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस मौसम में अमरूद मार्केट में हर जगह अवेलेबल रहते हैं और कहीं पर भी आसानी से मिल जाते हैं। अमरूद से आप लोग चाट तो बना ही सकते हो और भी कई प्रकार की अच्छी अच्छी डिशेस बना सकते हो, जैसे अमरूद की चटनी, अमरूद की सब्जी। दोस्तों, जब भी आप लोग अमरूद की चाट बनाएं और अमरूद को कट करते समय यदि आप लोगों को लगे कि कोई सा अमरूद खराब है तो उसको कट करके अलग कर दें, उसे चाट में शामिल नहीं करें। हमने मसाला चाट बनाने के लिए जो भी अमरूद लिए हैं सारे अमरूद ताज़े थे और एक भी खराब अमरूद नहीं निकला, इसलिए हमने सारे अमरूद को कट कर लिया है। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं हमने सारे अमरूद को इस तरह से लॉन्ग साइज में कट कर लिया है। अब हम इन्हें बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इसमें मसाले ऐड कर देंगे। आधा छोटा चम्मच सफ़ेद नमक, आधा छोटा चम्मच काला नमक, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला ऐड कर देंगे, थोड़ा ब्लैक पेपर ऐड कर देंगे, आधा छोटा चम्मच पिसी हुई चीनी ऐड कर देंगे। मसाला चाट बनाने के लिए आप लोग मसाले अपने हिसाब से भी थोड़े बहुत कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं और अपनी पसंद के मसाले भी ऐड कर सकते हैं। चाट में कलर के लिए थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ज़्यादा तीखी नहीं होती, इससे चाट का कलर अच्छा आएगा। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं हमारी अमरूद मसाला चाट देखने में इतनी अच्छी लग रही है तो खाने में कितनी टेस्टी बनेगी। सारे मसाले को अमरूद में अच्छे से मिला देंगे।
इस तरह से अमरूद मसाला चाट बनकर तैयार है। दोस्तों, आप लोग भी हमारी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को हमारी रेसिपी कैसे लगी, ताकि हम आप लोगों के लिए हर रोज़ नई नई recipes लाते रहें। कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी में। धन्यवाद।